शोटावदेपुर जिल्लानी बोडर उपपर गुजरातना गामों थी गहराईलू छे साजनपुर गाम जो ये विशेश एहवाल साजनपूर गामे मध्यप्रदेश ना अलिराजपूर जिल्ला ना कठिया वाड़ा तालुका मा आवेलू छे साजनपूर गामे गुजरात मा गामड़ाओ थी घेरायलू गाम छे परन्तु हकीकत मा ते मध्यप्रदेश राज्ये मा आवे छे स्तानीकों साथे वाद करता तेवे जणावव्य अतू कहिया तिमने मध्यप्रदे शाषन द्वारा तमाम सुविधाव आपवा मावे छे अने मध्यप्रदे शाषन ती तेवो खुशपन छे साजनपुर गाम मा लोको ने रोदबरोद नो वेवार गुजराष साथे जोडाये लो छे खरीदी माटे तेवो गुजरात ना छोटाव देपूर खाते आवता होए छे मद्यपदेश शरकार नू रेवन्यू गाम हुआ ना करने आ गाम थी 6 किलोमेटर दूर आवेलू कठियावाडा तालुका मतक चे तो 25 किलोमेटर दूर आवेल अलिराजपूर जिल्ला मतक चे जरे 8 किलोमेटर दूर चानपूर पोलिस मतक मां समावेश करवा माव्यो चे इंदो डिवीजन मा आवेलू आ गाम चे, मध्यपदेश प्रसाशंद्वारा संचालीत आ गामनी शिक्षन विवस्ता माटे त्रण जेटला फडिया दीट वर्ग शाड़ा आवेली चे, जारे गाम मा धोरण एक थी दस उदिनी कस्तुर्बा निवासी शाड़ा आवेली चे, तो दक्षीने मोटी रंगपूर, मोटी सडली गाम आवेलू छे, आमा साजनपूर गामनी चतुर सिमा जोता, आ गामनी चारे बाजु गुजरात राज्यना गामों आवेला छे, लोक मानने ता मुझब राजा रजवाडा ना वकतती छोटा ओदेपूर जिल्ला नी सरदमा आवेला साजनपूर गामें गुजरात राज्यनी सरदमा आवेलू हुआ छतापन मध्यपदेश्टू रेवन्यू विलेच छे एंपी गुजरात के बीच में हमे रहरा है तो हम लोगो को किसान लोगों का काम पढ़ता है आदे लोग को जोबित गुजरात में भी काम काज करने मेें दुकान दारी सब खरीदी करते और फसले हमारी पेदावार होती है वो भी बेचने जाते हैं और हमारे MP में भी हम बेचते हैं अरे गमजी भाई ये बताईए आप तो कि ये जो आपका जो गाउं है इसके चारो और कौन से कौन से गाउं है हमारे साजनपूर में चिपका हुआ गाउं चार तरब गुजरात के गाउं है एक मोटी सटली है एक मोटी कनास है एक दियावाट है दूसरा टीमला है ये से चार पाज गाउं चिपके ला है बीचे बीच साजनपूर गाउं है गुजरात के अंदर जैसे सिरिलंका का भारत मे कैसा टापू पड़ा एसा ये गाउं है